कर दोस्तों मेरा नाम संदीक पावार है अलबरेस इंफराटेक्स है हूं में अलबरेस इंफराटेक के रेडा रेजिस्टर प्रॉपर्टी कंसल्टेंट है जोगी न्यू गुडगाओं के अंदर पिछले दस साल से काम कर रहे हैं हम लोग और यहां पर रेडी तू मूव इन अंडर कंस्ट्रेक्शन या फिर न्यू लॉन्स सभी के लिए हम अधर करना चाह रहे हैं उन सभी कि हम हेल्ट करते हैं तरीके से कंसल्टेंशियम प्रोवाइड करते हैं आज हम यहां पे आप लोगों के लिए लेके आएं कि बहुत ही बरिया अपॉर्चिनिटी घर भाई करने के लिए कि इस तरीके से प्रॉपर्टी के अंदर आप देखी रहे है कि प्रॉपर्टी आपकी हर मंथ हर आपकी दो महीने में कम से कम पांसो रुपे पर स्कूर फिट या हजार रुपे पर स्कूर फिट के आजपास प्रॉपर्टी के अंदर अप्रिशेशन आ रहा है लेकिन तो एक मिडिल क्लास आजमी के लिए घर भाई करना बहुत ही क्य membri Half कैंप तो कोंसेप्ट की बात करते हैं तोटर सब्राइक कट्र सब्सक्राय इकर Donutsol यह पूरी पर आपकी सेखिजिट के आजप आ यहPNर जैसे मेरी बैक साइड में आप देख रहे हैं यह पूरा का पूरा लेंड पारसल है साड़े सतरा एकर का लेंड पारसल है जो की पीछे तक जाता है में इंटरेंस जो है इसकी अगर हम सबसे पहले बात करते हैं सबसे बड़ी उनिवर्शिटी है गुर्मेंटिड यूनिवर्शिटी है और इसी रोड से जब हम राइट लेते हैं तो राइट लेके इस चुरहय को आप क्रॉस करेंगे तो यहां पर आपका बेस्ट एक संसकुर्ती के नाम से एक एग्जिस्टिंग सुसाइटी है जो की 90% उकुपाइड सुसाइटी है इसी से मुस्के से 50 मिंटर आप आगे चलें यहां लोकेशन है जहां पर आपकी सिगनेचर ग्लोबल सीटी 93 या फिर इसके साथ में जो सर्विस लेन बनेंगे उससे इसकी मेन इंटरेंस एगी यही रोड आपके लेफ्ट साइड में अगर हम बात करते हैं तो लेफ्ट साइड में रोड सीधे जाके आपकी जो सेक्टर लोकेशन बहुत ही सांदार है यहां से राइट जाएंगे तो राइट साइड के लिए आपकी मैक्सिमम जो ड्राइब लगेगी द्राइब लगती है दौर के एक्सपरेश वे पर इधर से भी कनेक्ट हो सकते हैं फाइब मिनट्स के ड्राइब आपकी पटोजी रोड के लिए लगती है बहुत ही एक डवलप्ड लोकेशन है इसके सामने ठीक आजाती है आपकी सेक्टर नाइनटी टू वेस्टेक पार्क संस्कृती जिसके अंदर अगर आप देखते हैं तो लगबग 90% के आसपास occupancy आ चुकी है बाकी प्रजेक्ट की डीटेल हम आपको चलते चलते रहेंगे यह पूरा पूरा लेंड बैंक है यहां पर साड़े सतरह एकड़ का जिसके अंदर यह सुसाइटी पूरी डवलफ की गई है बेसिकली सुसाइटी का जो कॉंसेप्ट है वो है रहना और खरीदना एक ही जगह पर इसमें लगबग आधे कड़के आसपास का आपका कमर्शियल हब रखा गया है जहां पर आपका ग्राउंड फरस्ट और सेकेंड फ्लोर बनाई गई है ठीक है जी उस पर रिटेल किस तरीके कर रहेगा एक बार आप इधर आजिए हम आपको सुसाइटी का ले आउट दिखा जेते हैं यह पूरी सुसाइटी का 3D व्यू रहेगा आपका में एंट्रेंस यह वाला जो है आपका इसके अंदर यह पार्सल जो है यह वाला पार्सल आपका रिटेल अप रहेगा पूरा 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 में एंट्रेंस जो रहेगी आपकी यहां से बेलावे पूरी सुसाइटी के लिए बहुत ही सांदार लोकेशन बेसिकली 24 मिटर वाइड रूड के उपर पूरी लोकेशन आजाती है उस साइड में जो आ जाता है आपका community center या फिर clubhouse बोल सकते हैं clubhouse इसके इंदर बहुत सांदार इन्होंने बनाया है इसके इंदर आपके सारी amenities तारी facilities रहें ईसके अंदर फुनली लोडेट अपाटमेंट आपको दे रहे हैं इसके अंदर आपका पाँच रबेडरूम के अंदर एसी लगाके दे रहे हैं हर एक ऐंडर आपको फ्लॉर के अंदर आपको मोडिलर कीचन बना के दे लिगन इसके इंदर खास बात क्या है? सिकनेचर ग्लोबल सीटि नायटिस्टी के अंदर जो सबसे खास बात हैं यहां इनका जो आर्केटेक्ट है एडास का नाम आपने सनो होगा International Architect Designer है जो कि आपका Singapore-Based Design है जितनी भी Singapore के अंदर वेलोन बड़ी-बड़ी बिल्डेंगा बनी है दुबई के अंदर जो बड़ी बिल्डेंगा बनी है वो सभी ही सभी आपकी एडासचीर नहीं आर्केटेक्ट की है तो एक वो नाम इसके साथ में जोड जाने से आप एक वेल्यू एक लग्जरी वील जुँड आई की इस society के अंदर वो बहुत ही बहुत ही बहतराने वाली है दूसरी ची चीज़ construction quality जो रहेगी माईवन के construction quality है society के अंदर इसके अंदर basically type अगर हम अपार्टमेंट की बात करते हैं इसमें तीम टाइप की अपार्टमेंट इनने बनाए हैं 3 BHK with 3 toilet with study इसका अगर size की बात करते हैं इसका size start होता है आपका 15 30 square fit area 3 BHK 3 toilet with study 15 30 square fit area है अगर प्राइस की हम बात करते हैं तो प्राइस यह स्टार्ट होता है अगर फर्स्ट फ्लोर में आप जाते हैं 1.33 CR से स्टार्ट होता है then second और third floor का same price रहेगा आपका 1.27 CR fourth floor का price थोड़ा भर जाता है because उसमें roof right मिल जाता है आपको so इसका हो जाता है 1.37 CR फिर एक second type जो है इसका 3 BHK with 3 toilet इसमें इसका जो size है आपका 1496 square feet area है 1496 square feet area में आपको basement के अंदर एक fully loaded office space आपको मिलता है जिसके अंदर आपका 290 square feet का है उसके अगर price range की हम बात करते हैं तो 1.24 CR से वो start होता है 1.29 CR तक उसकी costing जाती है then फिर एक third size और आजाता है इसके अंदर 3 BHK with 3 toilet ये भी आपका ये ही size रहेगा इसमें जो size है 1335 square feet area है first floor जो इसमें start होता है आपका that will be start from 1.11 CR and it will be end up 1.15 CR so payment plan बहुत ही easy है एक लाग रुपीज पे करके आप अपनी unit को book करा सकते है then accordingly आपको आपको जो complete करना होता है submission of 60 days के अंदर आपको 16% amount complete करना है 30 days के अंदर आपको 9% complete करना होता है then according to the construction आपका जाता है 20-20% में divide हो जाती है payment then last वाली जो three new installment है वो आपकी 5% 5% वाली जाती है सभी के अंदर payment plan बिल्कुल सिंपल रहेगा जो 2PH के वाली floor है 2PH के वाली floor का जो साइज है आपका that is 11 18 square feet area and 9 18 1 square feet area which will be start from 76 lakh rupees 78 lakh rupees से जो start होती है and up to it will go somewhere 84 lakh rupees or 96 lakh rupees so this is the all information which we have prioritized rest information के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं लीचे दिए गए नमबर पर and thank you so much for watching comment जरूर कीजेगा if you want to we don't get want to get time video for another society for another project thank you so much